नामकरण की आवश्यकता एवं प्रक्रिया। किसी भी जीव का वर्गीकरण में स्थान निर्धारित करके उसे एक निश्चित नाम देना नामकरण कहलाता है। किसी भी वस्तु या जीव को विभिन्न क्षेत्रों में स्थानीय भाषा व बोली के अनुसार पुकारा जाता है। जैसे आलू को तमिल में उरुलैंकिक लैंक हंगू, मराठी में बटाटा, हिंदी में आलू तथा अंग्रेजी में पोटैटो कहा जाता है। एक ही वस्तु के इतने सारे नाम से पहचानने में असुविधा होती है। इसी असुविधा को देखते हुए लीनियस ने जीवों के ऐसे नाम की आवश्यकता महसूस की जिसे सारे संसार में एक ही नाम से पुकारा जाए। इन नाम को उन्होंने वैज्ञानिक नाम कहा, जिसमें प्रत्येक जीव का नाम दो शब्दों में रखा जाता है, जिसे द्विनाम पद्धति कहा जाता है। इस पद्धति में पहला, प्रत्येक जीव के नाम में पहला शब्द वंश तथा दूसरा शब्द जाति का होता है। दूसरा, जीव के वंश के नाम का पहला अक्षर अंग्रेजी के बड़े अक्षर से तथा अन्य अक्षर छोटे लिखे जाते हैं। जाति का नाम अंग्रेजी के छोटे अक्षरों से लिखा जाता है। तीसरा, वंश तथा जाति के नाम को तिरछे अक्षरों इटैलिक में लिखा जाता है। यदि ये नाम सीधे अक्षरों में लिखे जाते हैं तो उनके नीचे रेखा खींचते हैं। कुछ जीवों के वैज्ञानिक नाम इस प्रकार हैं। मेंढक राना टाइग्रिना, शेर पैंथेरा लियो, गौरैया पासर डोमेस्टिक, मनुष्य होमो सेपियंस। समय समय पर प्रकृति में प्रजातियों की विलुप्ति एवं नई नई प्रजातियों का विकास एक सतत चलने वाली प्रक्रिया है। इसी कारण वर्गीकरण की कोई भी एक प्रणाली सभी जीवों को सीमाबद्ध नहीं कर सकती। व्हिटेकर के पाँच जगत पद्धति के विकसित होने के बाद भी कई नई प्रणालियाँ भी आती रही हैं। ऐसा प्रतीत होता है कि पाँच जगत प्रणाली भी ज्ञात जैव विविधता को समेटने के लिए अपर्याप्त है, क्योंकि जैसे जैसे नए नए जीवों की खोज होती रहेगी और जैव विविधता के आयाम बदलते जाएँगे वैसे वैसे ही वर्गीकरण के आधार भी बदलते जाएँगे एवं वर्गीकरण का स्वरूप भी। हमने सीखा, प्रकृति में विविध प्रकार के पदार्थ व जीव पाए जाते हैं। गुणों में समानता के आधार पर समूह बनाने की प्रक्रिया समूहीकरण कहलाती है। वैज्ञानिकों ने जीवों में उनमें पाई जाने वाली समानताओं एवं विभिन्नताओं के आधार पर वर्गीकृत किया है।
वर्गीकरण जीवों की विविधता व समानता को स्पष्ट करने में सहायक होता है। प्रकृति में विभिन्न जीवों का एक साथ सरलता, सुगमता से क्रमबद्ध अध्ययन करने के लिए वर्गीकरण की आवश्यकता होती है। लीनियस ने संपूर्ण जीव जगत को दो जगत, पादप जगत एवं जंतु जगत में विभाजित किया है। जीवों को पांच जगत में वर्गीकृत करने के लिए निम्नलिखित आधारों को ध्यान में रखा गया है। पहला, केंद्रक झिल्ली की अनुपस्थिति व उपस्थिति, प्रोकैरियोटिक एवं यूकैरियोटिक। दूसरा, जीव का शारीरिक संगठन, एक कोशिकीय व बहुकोशिकीय। तीसरा, पोषण विधि, स्वपोषी व विषमपोषी। उपर्युक्त आधार पर सभी जीवों को पांच जगत में बांटा गया है। पहला, मोनेरा, दूसरा, प्रोटिस्टा, तीसरा, फंजाई, चौथा, प्लांटी, पांचवा, एनिमेलिया। जीवों के शरीर की रचना में बढ़ती हुई जटिलताओं के आधार पर इन्हें आगे और क्रमिक रूप से वर्गों में रखा गया है। जीवों में पाए जाने वाले विभिन्न लक्षण वर्गीकरण के पदानुक्रम को निर्धारित करते हैं। केरोलस लीनियस ने द्विनाम पद्धति का प्रतिपादन किया, जिसमें जीव को वैज्ञानिक नाम दिया जाता है। इसमें जीव का नाम दो शब्दों में होता है, पहला वंश या जीन्स का और दूसरा जाति या स्पीशीज का। नए नए जीवों की खोज एवं जैव विविधता के बदलते आयाम के अनुसार वर्गीकरण का आधार एवं स्वरूप बदलते रहेगा।